आपके साथ कि AutoCAD का यूज क्या है किस इंडर्स्ट्री में AutoCAD को हम यूज करते हैं कहां कहां इसका यूज है ठीक है दोस्तों तो देखिए AutoCAD एक ऐसा software है जो आज के दिन हर जगह हर फिल्ड में यूज किया जाता है बैसिकली जो में फिल्ड है इसके वो तीन फिल्ड है उनके बारे में आज बात करूँगा पहला फिल्ड है सिविल इंजीनिरिंग आर्किटेक्ट लाइन ओके सैकिंड है जो इसका mechanical line और third option जो इसका है main जो बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है electrically वैसे तो ये तिनों में ही सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले बात करते हैं सिविल लाइन में सिविल लाइन मींज इंप्रा स्ट्रक्चर बिल्डिंग्स हाइवेज एयरपोर्ट मार्केट सोब मॉल इन चीजों की डिजाइनिंग के लिए जो सोफ्ट्वेर हम यूज करते हैं सिविल में वो सबसे पहले ओटोकेड का ही नाम आता है ओटोकेड एक ऐसा सोफ्ट्वेर है जो इन चीजों के डिजाइन में बेहतरी इन तरीके से यूज किया जास्पता है होता है इसके द्वारा हम सिविल लाइन में अर्किटेक्ट लाइन में सेंटी मीटर से लेकर किलो मीटर तक के accurate point देते हैं और वो point accuracy के साथ ही होते हैं ठीक है तो infrastructure line में हम ओटोकेड का सबसे पहले परियोग करते हैं कोई building बनाना हो कुछ भी bridge बनाना हो देखिए उसके लिए हर चीज के लिए design में सबसे पहले ओटोकेड यूज करते हैं और आज के युग में जितनी भी पूरे वर्ड में जो भी बड़ी बिल्डिंग है पूल्ज प्लांट्स एवरिधिंग मतलब जो infrastructure समझते हूँ आप उससे जुड़ी चीजे हैं वो सारे ओटोकेड द्वारा design की हुई होते हैं इंजीनियरों के द्वारा ओके तो पहला यूज होता इसका सिविल इंजीनिरिंग कंस्ट्रक्शन लाइन में इंप्रस्ट्रेक्टर लाइन में तो चलिए दोस्तों सब्सक्राइब पर बात करें तो सब्सक्राइब इसका है कि मोल्ड करने से पहले हार्ड मैटल की बात रहा हुआ है माली जी चाहे वो अ कि इंडिस्ट्री जो वेहिकल इंडिस्ट्रेज्ट छो एफिर कोई पार्ट्स मेकानिकल पाट्स जो बनाते हैं वो इंडिस्ट्री जो एक ये समझे कि साइकल की चैंश से लेकर बड़े हम weare september mismique design त्यार करते हैं उट्ओंímad ヤिजा इल्टी का यह फाइदा यह भी है कि हम जो भी अज़ेसी हमारी र्खु़िर्मेंट है उसके हिसाब से हम का पेड़ के थूरह बोड़ीजाइं बाइक र सकते हैं उसको तो देख सकते हैं कैसा कि वो बनने के बाद कैसा लगेगा बनने के बाद खूबियां क्या होगी उसकी कमियां क्या होगी तो किसी भी चीज किया किसी पार्ट को डिवलाप करने से पहले हैं हम उसकी कमियां उसकी खूबियां पता कर लेते हैं और वो पता किस के दरू करते हैं में बात करते हैं ब्लाइं तो टिशायन डयाग्राम जो भी उसका ब्लाइन था किसी भी बनाना होता कि कैसे कौन से कहां से लाइट किस पार्ट में तो बहूं सकते हैं तो हम यह कह सकते हैं कि आजकी यूग में है पोटोटूट का बहुत बढ़ा योगदान है जो सिदिन इंडेस्ट्रीज उन में तो है है सिविल निंद इंट्राइट्रेट्र स्ट्रक्चर और मकैनिकल जिसमें पार्स से जुड़ी जो चीज़ें, थर्ड, इलेक्ट्रिकल, इन तीजों में, तीन चीजों में, ओटोकेड का बहुत बढ़ा योगता ना, तो अशा करता हम आपको पता चल गया हो गया, ओटोकेड का यूज, में, बेसिक निम, किन-किन जगहों पर होता है, तो थे थे लिए किन जगए, तो आपके दीजों में जरीचिजों में मुट्चर प्रीच टोट्यूरब एक्ट्रेच थे लिए अचानल के चल अट्छर आटिकल चैनल के दीज़ें